Hey guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में very very most important topics देखेंगे। दक्षिण-एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, जिसको saarc कहते हैं, South Asian Association For Regional Cooperation, ठीक है। और इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? दक्षिण-एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी दक्षेस, ठीक है, saarc. दूसरा टॉपिक है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद UNHRC। तीसरा है भूमंडलीकरण, जिसको globalization कहा जाता है, ठीक है। globalization के अंदर क्या आती है? भारत की जो विदेश नीति है। तो यहाँ से जो है देखिए ukpsc का एग्ज़ाम हो या फिर हमारे uksssc का एग्ज़ाम हो, यहाँ से क्वेश्चन बनते ही हैं, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं saarc की, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं saarc की। तो देखिए South Asian Association For Regional Cooperation, तो ये इसकी फुल फॉर्म होती है, क्योंकि कभी कभार ये इस तरह से ही पूछ लेता है। इसको हिंदी में बोलते हैं दक्षिण-एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी दक्षेस। आपको मिल जाएगा कि saarc की स्थापना कब हुई, आपको मिल जाएगा दक्षिण-एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई, या पूछ लेगा दक्षेस की स्थापना कब हुई। अगर आपको, आपको पता होगा कि दक्षेस को क्या बोलते हैं, saarc यानी saarc दक्षिण-एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, तो आप इसको कर लेंगे, क्योंकि तीनों क्वेश्चन यहीं से बन जाते हैं। तो बात करें देखिए इसके गठन की, तो saarc की जो गठन हुआ था सात या आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को हुआ था, ठीक है। सात या आठ दिसंबर, ठीक है, सात से आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को जो है saarc की स्थापना की गई थी। मुख्यालय की बात करें तो उसका मुख्यालय मुख्यालय जो है काठ काठमांडू नेपाल में है। अब देखिए यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनता है, अगर आपसे पूछ लेता है कि saarc का मुख्यालय काठमांडू को कब बनाया गया, तो आपको देखिए पहले ही ऑप्शन में जो डेट मिलेगी ना वो उन्नीस सौ पिचासी मिलेगी। और अधिकतर बच्चे जो है ना, अधिकतर बच्चे वो उन्नीस सौ पिचासी को लगा देंगे और वो जो है उनका गलत हो जाएगा। ये जो मुख्यालय था उन्नीस सौ सत्तासी को बना था, ठीक है, नाइनटीन एट्टी सेवन को बना था। तो इस पॉइंट को ज़रूर आप नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है और बना भी है क्वेश्चन, आगे बनेगा कि saarc जो है किसके दिमाग की उपज थी, ठीक है। अगर आपने एग्जाम दिए होंगे, पट, जो पटवारी वाला एग्जाम था वो दिया होगा, तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया था। तो saarc जो है किसकी उपज थी? जिया उल रहमान की। ये बांग्लादेश के राष्ट्रपति थे, ठीक है, ये बांग्लादेश के राष्ट्रपति थे। तो देखिए पूछ लेगा कि जो saarc है ये किसके दिमाग की उपज थी, तो जिया उल रहमान की। और जिया उल रहमान जो थे ये बांग्लादेश के राष्ट्रपति थे, ठीक है। अब इसमें देखिए saarc में कुल सदस्य देश हैं आठ, कितने हैं? आठ। ये आठ जरूर आपने याद रखने, नाम भी इनके आपने याद रखने, कभी कभार पूछ लेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा saarc देश नहीं है, ठीक है। तो इसकी जो है ट्रिक है, देखिए सब अपनी अपनी अलग अलग ट्रिक बनाते हैं।
सब अलग अलग जो है अपनी ट्रिक बनाते हैं, ठीक है। तो मैंने भी अपनी ट्रिक बनाई है, आईपीएल में अब भूटान नहीं खेलता, ठीक है। अब इसमें नहीं में जो एन है इससे नेपाल हो जाएगा, भूटान का सीधा भूटान लिख लेंगे। बी में जो हमारा बांग्लादेश आ जाएगा, ए से हमारा अफगानिस्तान आ जाएगा। इसको जो है बाद में जोड़ा गया था, ठीक है, इसको बाद में जोड़ा गया था, ठीक है। और ए से हमारा अफगानिस्तान हो गया, एम से हमारा मालदीव, एल से हमारा श्रीलंका, पी से हमारा पाकिस्तान, आई से हमारा हो जाएगा इंडिया, ठीक है। तो आपको आठ के आठ देश याद होने चाहिए, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, पाकिस्तान, भारत, क्योंकि ये यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है सदस्य देश कितने, किस, मतलब कितने हैं और निम्नलिखित में से कौन सा saarc का सदस्य देश नहीं है। तो ट्रिक से आप अपनी जो अगर आपने कोई अलग ट्रिक बना रखी हो तो आप उससे इनको याद कर लेना। बात करें इसका उद्देश्य क्या है, ठीक है, saarc को क्यों बनाया गया था, तो दक्षिण एशियाई के लोगों के कल्याण के लिए बढ़ावा देना और उनके जीवन की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए जो है saarc की स्थापना की गई थी। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है कि saarc का प्रथम सम्मेलन, ठीक है, जो saarc का प्रथम सम्मेलन हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, तो ये उन्नीस सौ पिचासी में ढाका बांग्लादेश में हुआ था, ठीक है। saarc का जो प्रथम सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ पिचासी ढाका बांग्लादेश में हुआ था। और 19वां saarc सम्मेलन 2016 में होना था पाकिस्तान में, लेकिन ये हुआ नहीं है, जब से जो है ये बाइकआउट होता चला आ रहा है। उसके बाद है हमारा दूसरा भूमंडलीकरण, ठीक है। देखिए भूमंडलीकरण से जो है काफ़ी बार क्वेश्चन बना है, कभी आप सोच लें कि भूमंडलीकरण क्या है, यहाँ से क्वेश्चन थोड़ा बनता होगा, तो आप इसको याद रखना, भूमंडलीकरण जो है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना। मान के चलो भारत, ठीक है, इंडिया, अगर यूएसए मान के चलो, यूएसए या फिर यूएई, ठीक है, यहाँ से अपना कोई सामान मंगाता है, ठीक है, उसको आयात करता है या फिर यहाँ से कोई सामान भेजता है या, ठीक है, निर्यात करता है, तो उसमें जो मतलब जो कर लगता है, टैक्स लगता है, वो कम से कम लगे, ठीक है, कम से कम लगे, तो उसको मुक्त व्यापार नीति भी बोलते हैं कि मतलब आयात करें निर्यात करें उसमें कोई टैक्स ना लगे, तो ये होता है भूमंडलीकरण यानी globalization. बात करें देखिए जो भारत में भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण, याद रखना भूमंडलीकरण को जो है वैश्वीकरण भी कहते हैं, ठीक है। तो भारत में भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण की जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में। इसका उद्देश्य क्या था, तो देखिए आप याद रखना भारत में भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण की शुरुआत कब हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में। उद्देश्य था भूमंडलीकरण के माध्यम से विश्व की अर्थव्यवस्था को स्वीकृत करके स्वतंत्र एवं मुक्त व्यापार नीति को अपनाना। अब देखिए इसके अंदर क्या आता है हमारा विश्व व्यापार संगठन, ठीक है, यहीं से क्वेश्चन बनता है। देखिए भूमंडलीकरण आपको दे दिया, आप सोचेंगे यहाँ से तो क्वेश्चन नहीं बना, लेकिन उसमें जो क्वेश्चन पूछता है विश्व व्यापार संगठन। अब देखिए आगे जो और क्वेश्चन पूछा है वो कौन कौन से पूछता है, तो विश्व व्यापार संगठन, ठीक है, WTO, ठीक है, WTO। तो इसकी स्थापना हुई थी एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को, ठीक है, एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी। मुख्यालय जरूर आप याद रखना इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। सदस्य देश हैं इसके एक सौ चौंसठ। कितने हैं सदस्य देश? एक सौ चौंसठ। आपने अगर पेपर दिया होगा पटवारी वाला तो उसमें क्वेश्चन आया था कि एशिया का जो पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र है वो कौन सा है, ठीक है, उसमें कौन सा है? ये कांडला है, ठीक है, कौन सा है? कांडला। ये कांडला कहाँ पर है? गुजरात में है। और ये कब स्थापित हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में। कब स्थापित हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में। तो ये आपने ज़रूर याद रखना है क्योंकि वो कभी कभार जो है इसकी डेट भी पूछ लेता है। क्योंकि देखिए भारत जो है एशिया का पहला देश है जहाँ EPZ, ठीक है, EPZ की स्थापना की गई है। और एथिया, सॉरी एथिया नहीं, एशिया, ठीक है, एशिया का जो प्रथम EPZ है वो उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुआ था कांडला गुजरात में। तो इस पॉइंट को आपने ज़रूर याद रखना है। चलिए अगला है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, ठीक है। आप देखिए जो हमारा यूएनओ है, ठीक है, जो हमारा यूएनओ है संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है, तो उसी से जो है ये रिलेटिव है। जैसा आपको पता है संयुक्त राष्ट्र संघ की जो स्थापना है चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को की गई थी। आप याद रखना, उसको सुनते रहना थोड़ा सा कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो है चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को की गई थी, ठीक है। और शुरुआती सदस्य देश आप जरूर याद रखना कितने थे? इक्यावन थे। मुख्यालय जरूर याद रखना क्योंकि उसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क मैनहट्टन द्वीप पर, ठीक है। सदस्य देश एक सौ तिरानवे है और जो वर्तमान सदस्य देश है एक सौ तिरानवे वाला वो दक्षिण सूडान है, ठीक है। तो देखिए जो संयुक्त राष्ट्र के संघ, जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसके अंग छः हैं: महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, प्रन्यास परिषद, सचिवालय और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो उसमें से जो है देखिए उसके बाद जब ये हो गए थे तो क्या काम करा था, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का निर्माण किया गया था। तो इसकी डेट जो है आपने जब पटवारी का एग्ज़ाम दिया होगा तो इसमें पटवारी का शायद वीडियो वाले एग्ज़ाम में ये इसकी डेट पूछी गई थी, ठीक है, इसकी डेट जो है वो पूछी गई थी। तो आप याद रखना संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यानी UNHRC, इसकी स्थापना 15 मार्च 2006 को की गई थी, ठीक है। तो इसके कुल सदस्य देश देखिए मुझे थोड़ा मिले नहीं और ये पूछता भी नहीं, मैंने काफ़ी एग्जाम देखे उसमें जो है इसकी डेट पूछ रखी है या फिर इसका मुख्यालय पूछ रखा है या इसकी फुल फॉर्म पूछ रखी है। तो इसके सदस्य देश जो है वो पूछे नहीं है, आप एक बार सर्च कर लेना, अगर मुझे मिलेंगे तो मैं इसमें क्वेश्चन बना के इसको डाल दूंगा, ठीक है। मुख्यालय इसका कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। तो आज के ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो उत्तराखंड के हर एग्जाम में जो है पूछे जाते हैं। उसके अलावा अगर आप सेंट्रल के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी ये तीनों टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.